Hello DC fans, welcome back to my channel Dastan TV. तो रिपोर्ट्स निकल के आ रही हैं कि ब्लू बीटल का जो बॉक्स ऑफिस प्रोजेक्शन है वो अराउंड 12 से 17 मिलियन डॉलर हो सकता है डोमेस्टिक मार्केट में। हम जानते हैं ये काफ़ी ज़्यादा लो है और हम ऑलरेडी उम्मीद कर भी रहे थे कि कुछ ज़्यादा ओपनिंग वीकेंड इसका होगा भी नहीं डोमेस्टिक मार्केट में, क्योंकि हम जानते हैं कि जो डीसी का कनेक्टेड यूनिवर्स है उसे जनरल ऑडियंस किसी भी तरीके से अब सपोर्ट नहीं कर रही है। कोई एल्सवर्ल्ड या स्टैंड अलोन मूवी आती है जैसे the Batman, joker, उसको तो जनरल ऑडियंस सपोर्ट करती है, बॉक्स ऑफिस सक्सेस कर देती है। लेकिन जैसे ही डीसी एक्सटेंडेड यूनिवर्स या डीसी के कनेक्टेड यूनिवर्स की बात आती है तो डीसी मूवीज़ बॉक्स ऑफिस पे मुंह के बल गिरती हैं। ये हमने शज़ैम 2 में भी देखा था और the flash में भी देखा था। तो ब्लू बीटल मूवी से भी कोई ख़ास उम्मीद किसी को है नहीं। तो यही कहा जा रहा है कि 12 से 17 मिलियन डॉलर्स के बीच में इसका ओपनिंग वीकेंड हो सकता है। और मैंने ऑलरेडी आपको बताया हुआ है ब्लू बीटल क्योंकि एक लैटिन अमेरिकन सुपर हीरो है, तो ब्लू बीटल का बॉक्स ऑफिस सक्सेस होना पूरे तरीके से लैटिन अमेरिकन ऑडियंस के हाथ में है। अगर लैटिन अमेरिकन ऑडियंस या लैटिन अमेरिकन कंट्रीज़ जो हैं वहाँ पे इस मूवी को सपोर्ट मिला तभी एक बॉक्स ऑफिस सक्सेस हो पाएगी, वरना I don't think ये ज़्यादा कुछ कर पाएगी बॉक्स ऑफिस पे। तो ब्लू बीटल के बारे में यही बताया जा रहा है, ओपनिंग वीकेंड जो डोमेस्टिक मार्केट में है वो अराउंड 12 से 17 मिलियन डॉलर है। और जो अर्ली रिव्यूज़ फिलहाल निकल के आ रहे हैं ब्लू बीटल के वो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हैं, लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं कि एक अच्छी फिल्म है। हालांकि अर्ली रिव्यूज़ का उतना ज़्यादा कुछ असर पड़ेगा बॉक्स ऑफिस पे कि नहीं पड़ेगा ये तो कहना मुश्किल है, लेकिन फिर भी अभी ये अर्ली एस्टिमेट हैं बॉक्स ऑफिस प्रोजेक्शंस के। मे बी जैसे जैसे रिलीज डेट नज़दीक आए थोड़ा सा हमको ग्रोथ देखने को मिले ब्लू बीटल के ओपनिंग वीकेंड के प्रोजेक्शंस में। फिर भी मैं यही कहूँगा कि ब्लू बीटल हिट हो रही है या फ्लॉप हो रही है पूरे तरीके से अब लैटिन अमेरिकन जो ऑडियंस है उनके हाथ में है। जैसे ब्राज़ील जैसी जो कंट्रीज़ हैं लैटिन अमेरिकन कंट्रीज़, वहाँ से अगर इनको सपोर्ट मिल गया तो ये हिट होगी, वरना गाइज यही आप समझो कि ये मूवी भी फ्लॉप होने वाली है। बाद में भले ही जब स्ट्रीमिंग पे रिलीज़ किया जाए या होम मीडिया पे रिलीज़ किया जाए तब भले ही थोड़ा बहुत सक्सेस हो जाए ये फिल्म, लेकिन बॉक्स ऑफिस थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है इस मूवी का। और दूसरी अपडेट है Aquaman 2 के बारे में, तो एक बार और इस मूवी के रीशूट्स हुए हैं। जी हाँ गाइस, अब इस मूवी में बैटमैन का कोई भी कैमियो नहीं है। आप पहले जानते हैं Aquaman 2 जो थी उसमें एक स्टैंड अलोन प्रोजेक्ट की तरह वो थी, उसमें कोई भी बैटमैन अपीयर नहीं हो रहा था। फिर बाद में ये कहा गया कि माइकल कीटन का बैटमैन अपीयर हो सकता है क्योंकि माइकल कीटन मेन बैटमैन बनने वाले थे वॉल्टर हमाडा के अंडर में। फिर माइकल कीटन के सीन को कट किया गया, फिर बेन एफ्लिक ने एक सीन फिल्म किया Aquaman 2 के लिए। लेकिन अब क्योंकि डीसी एक्सटेंडेड यूनिवर्स खत्म होने वाला है और जेम्स गन एक तरीके से हार्ड रिबूट करने वाले हैं डीसी यूनिवर्स का, तो अब सभी कैमियोस कट कर दिए गए हैं बैटमैन के Aquaman 2 से।
और ये कहा जा रहा है कि हल्के फुल्के रीशूट्स दोबारा हुए इस मूवी के, लेकिन अब फाइनली ये जो मूवी है वो लॉक्ड बताई जा रही है कि अब कोई रीशूट नहीं होगा। अब जो मूवी बनी है उससे जेम्स वॉन और वार्नर ब्रदर्स खुश हैं। फिर भी देखते हैं Aquaman 2 box office पे कैसा करती है। फिलहाल यही दो अपडेट्स थी कि ब्लू बीटल का जो ओपनिंग वीकेंड है यूएस कनाडा मार्केट्स में वो अराउंड 12 से 17 मिलियन डॉलर्स बताया जा रहा है। और Aquaman 2 में बैटमैन का कोई भी कैमियो नहीं होगा, ना माइकल कीटन, ना बेन एफ्लेक, ना जॉर्ज क्लूनी। तो आपको क्या लगता है ब्लू बीटल का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन क्या हो सकता है? प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। और डीसी अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.